आज मैं आपके साथ एक लेके आई हूँ सीरप जो के कुलेस्टरोल वालों के लिए बहुत ही अच्छा है यह इसके इलावा आपके आर्टरी को खोलता है वैसे भी नॉर्मल इंसान इसको ले सकता है तो इसमें सिर्फ पांच इंग्रीडियर्स हमें चाहिए लेमू अद्रक लेसन ऐपल साइडर विनेगर और हनी और बहुत सिंपल सी चीज़ें आप बहुत ही ज्यादा अफेक्टिव है ज़रूरी नहीं कि आपको कुछ होता भी य जुकाम और उन सब चीज़ों के लिए बहुत अच्छे हमारी फैमिली में तकरीबन हर मेंबर ही इसको लेता है तो इन सब तीन चीज़ों को लसन अद्रक और लीमू को चील के और दो के रख लिया हुआ है लीमू आप ले सकते हैं दूसरे लाइम ग्रीन लेमन भी ले सकते हैं क्योंकि वह सीद थे होते हैं वो जबरासान कि कोई भी आप ले सकते हैं लेकिन मैंने ग्रीन लीए हैं तो फिर फिर सब से पहले हम जूस निका लेंगे मत्तिनों चीजों का開व师ी में एक कप जूस लेना है हमने पहले लेंसंनी हाम का यह का जूस निकाला तो लसन का जूस डाला इसमें इसी तरह अधर का एक कप जूस डालेंगे और एक कप लीमू का जूस डालेंगे और एक कप ही एपल साइडर विनिंगर तीनों चीजों का जूस निकाल लिया था भी एपल साइडर विनिंगर अब यह टोटल चार कप बन गया है तो हमने इसको तब तक पकाना है जब तक यह सिर्फ एक कप तक नहीं रहा जाता और मिडियम फ्लेम पे पकाएंगे हम इतनी ज्यादा आंच नहीं करनी जैसे जैसे यह पकेगा इसका कलर चेंज हो जाएगा ग्रीन होता जाएगा यह देखें आप ग्रीनिश हो गया है कलर इसका तो अभी एक कप नहीं हुआ हम इसको और ज्यादा पकाएंगे एक इंगीडियँन जो के हनी है उसको हम एंड पर डालेंगे वो अपडेट चाप भी डाल सकते हैं एक चाप भी डाल सकते है वैसे आप इसको महीनों तक इस्तिमाल कर सकते हैं यह खराब नहीं होती तो बहुत अच्छी है यह आप ज़रूर ट्राइ करें यह दवाई बहुत अच्छी है आप सब के लिए बहुत ही यहल्दी होगी मुझे यकीन है मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और कमेंट जरूर करें लाफीज